oppo की तरफ से एक और नया फोन लॉन्च हो गया है, Oppo F27 5g smartphone. इसकी मैं unboxing करके आपको क्विक रिव्यू देने वाला हूं। क्या आपको इस वाले फोन को 22,000 के अंदर में परचेस करना चाहिए या फिर आपको दूसरे फोन की तरफ जाना चाहिए, इस वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा। तो जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम एहसान है, आप देख रहे हैं Tech To Ahsan चैनल। तो गाइस सबसे पहले बॉक्स को अनबॉक्स करेंगे तो आपको सबसे पहले तो फोन मिल जाता है। फोन को हम एक साइड में रख देते हैं। इसके बाद में मिलता है आपको टीपीयू केस, इसके अंदर में आपको डॉक्यूमेंटेशन मिलते हैं गाइस इस तरह से, और यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर भी मिल जाएगी। और ये जो टीपीयू केस है ना वो थोड़ा सा अलग है, आपको यहाँ पर कुछ लाइन वगैरह देखने को मिलती है जो हम फोन में डाल के देखेंगे। इसके नीचे आपको मिल जाता है फोर्टी फाइव वाट का बॉक्स के साथ में चार्जर सुपर बुक वाला, और यहाँ पर आपको मिलेगी type A to type C वाली केबल। बॉक्स के अंदर में बस इतना ही आपको मिलता है। और यहाँ पर अब हमारा फोन रखा हुआ है और ये ना प्लास्टिक नहीं है, ये कागज है। तो oppo की तरफ से हमें ये अच्छी बात लगी, यहाँ पर ये कागज दिया गया है और इसे मैं अनरैप कर लेता हूँ। तो इसका फर्स्ट इंप्रेशन आप देख सकते हैं गाइस, कुछ इस तरह से आपको इसकी डिजाइन देखने को मिलेगी। और मुझे ना फर्स्ट इंप्रेशन में इसका जो कलर है बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी स्मैच नहीं आते हैं, फिंगरप्रिंट के निशान वगैरह नहीं आएंगे। यहाँ पर आप पास से भी देख सकते हैं इसको, इसमें कोई भी आपको फिंगरप्रिंट के निशान नहीं देखने को मिलेंगे। और हाँ, इसका जो हेलो लाइट oppo बोलता है, जो कि ना नोटिफिकेशन आती है या फिर इनकमिंग कॉल वगैरह आती है तो यहाँ पर लाइट जलती है, जो कि मैं आगे आपको जला के बताने वाला हूँ। और इसका जो कैमरे का मीडियल है उतना ज्यादा बाहर भी नहीं निकला है। जो बाकी के रियलमी के फोन होते हैं उनमें ज्यादा जो बम्प जैसा निकलता है और हम कहीं पर रखते हैं तो इस तरह से हलता है, वैसे ही आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। इसके ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की बात कर लें तो आपको साइड में प्लास्टिक देखने को मिलेगी, पीछे भी ये जो, जो आप देख रहे हैं ये भी प्लास्टिक आपको देखने को मिलती है। पोर्ट बटन की बात करें तो आपको राइट हैंड साइड में वॉल्यूम अप डाउन की मिल जाती है, उसी के नीचे आपको पावर बटन मिलेगी। लेफ्ट हैंड साइड में आप देखेंगे तो आपको फ्लैट मिलेगा, कुछ भी नहीं मिलने वाला है। नीचे साइड की बात कर लेते हैं तो आपको यहाँ पर टाइप सी का गड्ढा मिलेगा, स्पीकर मिल जाता है और यहाँ पर आपको माइक मिलेगा। और हाँ, यहाँ पर आपको सिम स्लॉट मिलता है, उसी का गड्ढा आपको साइड में मिल जाता है। यहाँ पर दोनों में आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। आपको लेफ्ट साइड में मिलेगा सिम स्लॉट का गड्ढा और बीच में मिलेगा आपको माइक, तो इसमें आप कंफ्यूजन मत होना। अब ऊपर साइड की बात करें तो ऊपर साइड में आपको सेकेंडरी स्पीकर मिल जाता है और सेकेंडरी माइक भी मिल जाता है। इस वाले फोन में आपको स्टीरियो स्पीकर मिल जाता है, जिसकी साउंड क्वालिटी भी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। पार्टी करने के लिए तो यार ये फोन बना ही हुआ है। इसकी ऑरा लाइट के साथ में, मतलब ये पीछे साइड में हेलो लाइट है ना, वो भी जलती है। और इसमें आपको एक एआई वाला भी फीचर्स मिल जाता है, जिसे हम आगे बात करने वाले हैं। और ये फोन उतना ज्यादा वेट के साथ में नहीं आता है, इसका वेट ओनली 187 ग्राम का है। और इसकी थिकनेस की बात करें तो 7.69 mm की इसकी थिकनेस देखने को मिलती है। तो इसमें हाथ में पकड़ने में बहुत ज्यादा आपको कंफर्टेबल फील फील होने वाला है। और जैसे ही मैंने इस वाले फोन को ऑन किया तो इसमें आपको मिल जाती है 6.67 इंच की एक OLED display 120 hertz refresh rate के साथ में। और हाँ, मैंने इस वाले फोन को आउटडोर इंडोर दोनों में चलाया, विजिबिलिटी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, क्योंकि इसकी जो टिपिकल ब्राइटनेस है वो 1200 नीट्स की मिल जाती है। और इसकी हाई पीक ब्राइटनेस की बात करें तो वो 2100 नीट्स पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। तो आउटडोर में भी आप इसे चला सकते हैं, इसमें आपको अच्छी खासी विजिबिलिटी मिल जाती है। और इसमें जो डिस्प्ले है ना, एक अच्छी क्वालिटी का ओलेड डिस्प्ले डला हुआ है एफ एच डी प्लस वाला, जिसमें कि आप यूट्यूब में फोर के में वीडियो देख सकते हैं, बट इसमें एच डी सपोर्ट नहीं करता है नेटफ्लिक्स वगैरह में, तो इसका डिस्प्ले अच्छा है। और हाँ, इसका जो 120 ट्वेंटी रिफ्रेश रेट है वो भी स्मूथ चलता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इतना फोन हल्का होने के बाद में इस वाले फोन में डली हुई है फाइव हंड्रेड एम एच की एक बैटरी, और बॉक्स के साथ में तो आपको 45 वाट का चार्जर मिल ही जाता है, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया था। तो बैटरी इसकी एक से डेढ़ दिन आराम से चल जाएगी। और हाँ, इसके चेन और बेजल की बात करें तो आप देखेंगे आपको बहुत कम कम ही बेजल देखने को मिलते हैं। और इसका जो कैमरे का पंच होल है ना वो भी छोटा सा आपको देखने को मिलता है। तो ओवरऑल इसका डिस्प्ले बहुत ज्यादा अच्छा मिल जाता है। इसमें परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें सिक्स थ्री हंड्रेड डायमेंसिटी का प्रोसेसर मिल जाता है फाइव जी वाला, जो कि इसी के oppo के फोन में ना बहुत सारे फोनों में देखने को मिला है अभी के टाइम में। तो इसमें उतना ज्यादा अच्छा प्रोसेसर नहीं है, बट आप इसमें हैवी गेमिंग छोड़कर जो नॉर्मल गेमिंग होती है वो कर सकते हैं। इसमें मैंने बीजीएमआई वगैरह खेला है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। एचडी में स्मूथ में कर सकते हैं। एचडीआर वाला आपको इसमें ऑप्शन नहीं मिलता है क्योंकि इसकी डिस्प्ले सपोर्ट नहीं करती है। बाकी आप नॉर्मल गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं तो ये फोन आपको अच्छी गेमिंग करके भी दे देगा। और ये जो फोन है हमारे पास में आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज के साथ में आता है। इसका एक और छोटा भाई आता है जो कि आठ GB one twenty eight GB storage के साथ में आएगा, जो कि स्टार्टिंग प्राइस है इसका ट्वेंटी टू ट्रिपल नाइन में ये फोन आपको देखने को मिल जाएगा। और टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाले वेरिएंट की बात करें तो ये ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन में देखने को मिल जाएगा। और हाँ, इसमें आपको ना बहुत सारे एआई वाले फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग बताया था आपको यहाँ पर फाइल डॉक मिल जाता है, जिसमें कि आप एआई स्पीक कर सकते हैं। मतलब कहीं पर आप आर्टिकल वगैरह पढ़ रहे हैं उसे रीड कराना चाहते हैं तो यहाँ पर फाइल डॉक निकालो और यहाँ पर क्लिक कर दो एआई स्पीक पर, और फिर ये ना पढ़ के बता देगा। और उसे आप कॉपी भी करना चाहते हैं स्क्रीन शॉट लेकर आप इसे कॉपी भी कर सकते हैं। इसी तरह आप कोई इमेज में क्लिक करना और इमेज में ऐसा क्लिक करके रखेंगे तो इसकी स्टिकर बनाना चाहते हैं फिर आप स्टिकर बना सकते हैं, या फिर पीछे का बैकग्राउंड आपको हटाना है तो वो भी हटा सकते हैं। इसमें आपको एआई इरेजर भी मिल जाता है जो कोई 2.0 वाला है। कोई सब्जेक्ट पीछे आ जाता है फोटो में और उसे आपको रिमूव करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। फोटो में जाओ, फोटो में जाने के बाद में कोई भी आप फोटो ले सकते हैं। इसके बाद में एडिट में जाना और एआई इरेजर वाला फीचर्स आपको मिल जाता है। और हाँ, मैं आपको एक एक करके सारे फीचर्स बताने लगा ना तो बहुत ज्यादा वीडियो लॉन्ग हो जाएगी। इसके हमने डेडिकेट वीडियो बना के रखा है फीचर्स वाली, तो वो वाली वीडियो आपको आई बटन में या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वो वाली वीडियो देख लेना, उसमें मैंने थर्टी प्लस स्पेशल फीचर्स बता के रखा है। बाकी इसमें आपको एआई स्टूडियो मिल जाता है जिसमें कि आप अपने अवतार बना सकते हैं, खुद का एक इमोजी वाला फोटो बना सकते हैं, तो उसे भी आप ट्राई कर लेना। इसमें जो सॉफ्टवेयर मिलता है कलर ओएस 14 मिलेगा और एंड्रॉइड 14 के साथ में ये फोन आता है। इसमें आप फोन अबाउट में जाके eight GB plus eight GB RAM को एक्सपेंड कर सकते हैं, जिससे कि आपकी जो रैम है वो सिक्सटीन जीबी रैम हो जाएगी। तो ये हो गया सॉफ्टवेयर की बात। अब बात कर लेते हैं इसके बड़े बड़े जो कैमरे दिए गए हैं पीछे साइड में इसकी। तो आपको जो मेन कैमरा मिलेगा वो 50 मेगापिक्सल का है, जो सेकेंडरी कैमरा है वो 2 मेगापिक्सल का हमारा लेजेंडरी डेप्थ कैमरा है। और हाँ, फ्रंट में मिल जाती है आपको 32 मेगापिक्सल की सेल्फी। तो इसके कैमरे की बात करें रियर कैमरे की, तो अच्छी फोटो यहाँ पर ले लेता है ये। मैंने कुछ फोटो वगैरह क्लिक किया, इसका पोर्ट्रेट काफी अच्छे से निकाल के देता है ये। तो यहाँ पर कुछ फोटो आप देख सकते हैं। और वीडियो की बात करें तो इसमें ten eighty P sixty F P S में आप मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। और सेल्फी की फोटो आप यहाँ पर भी देख सकते हैं। और आप बोलेंगे इसका कैमरा टेस्ट लाने के लिए डेडिकेट, तो हम वो भी ला लेंगे, तो कैमरा के लिए कमेंट जरूर से कर देना। तो गाइस ये था हमारा ओवरऑल फोन Oppo F27। आपको कैसा लगा कमेंट में बताना। अब बात कर लेते हैं इसके कंक्लूजन की। तो देखो यार, यदि आप चाहते हैं एक अच्छा गुड लुकिंग फोन तो ये आपके लिए हो सकता है। यदि आप चाहते हैं एक अच्छा डिस्प्ले वाला फोन तो ये फोन आपके लिए हो सकता है। मगर आप यदि ज्यादा गेमिंग करना चाहते हैं तो इसमें प्रोसेसर उतना अच्छा नहीं दिया गया है, तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। मगर आप ओवरऑल बाईस से तेईस हजार में एक फोन अच्छा 5G वाला ढूंढ रहे हैं oppo का, जो गुड लुकिंग हो, अच्छा डिस्प्ले वाला हो, अच्छा कैमरा वाला हो, जिसमें अच्छे खासे फीचर्स मिल जाएं एआई वाले, तो ये फोन डेफिनेटली आपके लिए हो सकता है। तो आप इसे लेने वाले हैं या नहीं लेने वाले हैं मुझे कमेंट करके बताना। और आपको थोड़ी सी भी वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। इससे पहले आप यहाँ पर कैमरे फीचर्स वाली वीडियो देखो और यहाँ पर 30 प्लस स्पेशल फीचर वाली वीडियो है, इसे भी आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thanks for watching this video.